हे गाइस, क्या आप भी एआई का यूज करके वीडियो क्रिएट करना चाहते हो और आपने यूट्यूब चैनल या फिर यूट्यूब शॉर्ट्स या फिर इंस्टाग्राम रील पर डाल के वायरल होना चाहते हो और साथ ही साथ वहां से अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा आप कैसे एक फ्री AI tool का यूज करके वीडियोस को क्रिएट कर सकते हो और वो भी WATERMARK के बिना। तो वीडियो को क्रिएट करने के लिए पहले हमें एक इमेज को क्रिएट कर लेना होगा, जो कि क्रिएट करूंगा लियोनार्डो एआई का यूज करके। लियोनार्डो एआई में आने के बाद ये इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर आप देखिए लियोनार्डो एआई में साइन अप करने का ऑप्शन आ गया है। अभी मैं अपने गूगल अकाउंट का ही यूज करके फटाफट से साइन अप कर लेता हूँ। ये देखिए साइन अप करने के बाद ये इंटरफेस शो हो गया है। आपको तो मालूम ही है लियोनार्डो एआई इमेज जनरेशन के लिए सबसे बेहतर टूल है और ये टूल हर एक अपडेट में और ज्यादा पावरफुल हो जा रहा है। आप यहाँ पर सिंपल सा एक टेक्स्ट देकर बहुत सारे स्टाइल में इमेज को क्रिएट कर सकते हो, लेकिन आज मैं ये टूल वीडियो को क्रिएट करने के लिए यूज करूंगा, तो उसके लिए आप इस वीडियो को स्किप मत करना। यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन दिया हुआ है। पहले दिया हुआ है इमेज जनरेशन, उसके बाद दिया हुआ है रियल टाइम कैनवास और फिर canvas editor, motion, real time generation, universal upscaler. तो मैं वीडियो को जनरेट करने के लिए मोशन वाला टूल ही यूज करूंगा। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आ गया है, आपके पास एक इमेज होना चाहिए जिस इमेज को आप वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। तो वीडियो को क्रिएट करने के लिए पहले मैं एक इमेज को क्रिएट कर लेता हूँ यहाँ पर इमेज जनरेशन पर क्लिक करके। उसके बाद देखिए ये इंटरफेस आ गया है। यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट बॉक्स दिया हुआ है, उसी के नीचे देखिए फाइन ट्यून मॉडल सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ गया है। यहाँ से आप अपने लिए किस टाइप का इमेज चाहिए वो सेलेक्ट कर सकते हो। आप वो मॉडल को होम पेज पर आके फाइन ट्यून मॉडल पर भी क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर देखिए बहुत सारे मॉडल का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ से किसी भी एक मॉडल को सेलेक्ट कर सकते हो, आपको जिस भी टाइप का इमेज चाहिए। तो अभी के लिए मैं किसी एक मॉडल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर मुझे प्रॉम्प्ट देना होगा अपने इमेज को जनरेट करने के लिए। तो मैं अभी यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट को दे देता हूँ जिस भी टाइप का मुझे इमेज चाहिए। तो ये देखिए मैंने ये प्रॉम्प्ट दे दिया है, a towering sea monster emerging from the depth, its scales shimmering with bioluminescence, tentacles writhing, eyes glowing with an otherworldly light, murky underwater environment with shipwrecks scattered around, conveying a sense of under the danger, illustration, digital painting with dynamic lighting effect. Prompt को देने के बाद लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है नंबर ऑफ इमेजेस, आपको जितना भी इमेज चाहिए आप वहां से सेलेक्ट कर सकते हो। अभी के लिए मैं दो ही सेलेक्ट करूंगा। उसके बाद देखिए फोटो रियल ऑप्शन, इसको ऑफ रखिए। उसके बाद एल्केमी, इसको ऑफ रखिए। अगर आप इमेज पर ट्रांसपेरेंस बैकग्राउंड रहना चाहते हो तो आप ट्रांसपेरेंसी को ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे देखिए इमेज डायमेंशन, यहाँ पर आपको जिस भी टाइप का इमेज चाहिए आप वो सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर देखिए रेशियो सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ गया है, आपको जिस भी टाइप का रेशियो चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। अभी के लिए मैं सिक्सटीन इस टू नाइन ही सेलेक्ट करूंगा क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ यूट्यूब के लिए, तो यूट्यूब का रेशियो है सिक्सटीन इस टू नाइन, तो मैं सिक्सटीन इस टू नाइन ही सेलेक्ट करूंगा। उसके बाद राइट साइड में आकर जनरेट पर क्लिक कर देते हैं और किस टाइप का इमेज जनरेट करके देता है ये टूल वो आप भी देखिए। ये देखिए ये टूल मेरे लिए इमेज को जनरेट कर रहा है।
देखिए मेरा इमेज जनरेट हो गया है। ये देखिए, ये एक इमेज है और ये एक इमेज है। यहाँ से आप जो भी इमेज को यूज करना चाहते हो उसी इमेज को डाउनलोड कर सकते हो। इमेज को डाउनलोड करने के लिए इमेज के ही नीचे एक डाउनलोड बटन दिया हुआ है, इसी बटन पर क्लिक करके आप इमेज को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके अकॉर्डिंग ये इमेज जनरेट नहीं हुआ है तो आप थोड़ा ऊपर आइए, प्रॉम्प्ट बॉक्स में नीचे देखिए ऐड नेगेटिव प्रॉम्प्ट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। आपके लिए इस इमेज पर जो जो नहीं होना चाहिए था आप यहाँ से एक्सप्लेन कर दीजिए, उसके बाद फिर से जनरेट पर क्लिक कर दीजिए और आपके लिए ये टूल उसी तरीके से इमेज को जनरेट करके देगा। अभी मैं इसी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा। तो वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए इमेज पर आना होगा और इमेज पर ही आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है जनरेट मोशन वीडियो, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर इमेज से मोशन पर कन्वर्ट करने के लिए ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर एक ऑप्शन देखिए मोशन स्ट्रेंथ, इसको आप अपने अकॉर्डिंग कम या फिर ज्यादा कर सकते हो। उसके बाद मैं जनरेट पर क्लिक कर देता हूँ और इसी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करने देता हूँ और किस टाइप का वीडियो कन्वर्ट करके देता है ये टूल वो आप भी देखिए। ये देखिए ये टूल मेरे इमेज को वीडियो में कन्वर्ट कर रहा है। वीडियो जनरेट होने के बीच में आपको बोल दूं, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये देखिए मेरा वीडियो जनरेट हो गया है। आप एक बार इस वीडियो को देख लीजिए। ये देखिए वीडियो इस तरीके से जनरेट हो गया है। अभी इस वीडियो को डाउनलोड करूंगा, वीडियो को ही नीचे दिए गए डाउनलोड बटन पर क्लिक करके। तो अभी आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या आप अपने डिवाइस से किसी भी एक फोटो को वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो इस एआई टूल का यूज करके? तो मैं बोलूंगा नहीं, क्योंकि लियोनार्डो एआई में आने के बाद जब मैं मोशन ऑप्शन में जाऊंगा उसके बाद देखिए सेलेक्ट एन इमेज इस टाइप का ऑप्शन आ गया है। तो अगर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, देखिए यहाँ पर इमेज का ऑप्शन आ गया है। ये वो इमेज है जो मैंने पहले ही लियोनार्डो एआई का यूज करके जनरेट किया था। मतलब लियोनार्डो एआई का ही यूज करके आपको इमेज जनरेट करना होगा और उसी इमेज को आप वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो, ना कि आप अपने डिवाइस के इमेज को वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। तो अगर आप इन इमेज से किसी एक इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप सिंपल यहाँ से एक इमेज को सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद कंफर्म बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद जनरेट बटन पर क्लिक कर दीजिए और फिर ये एआई टूल इस इमेज को भी वीडियो में कन्वर्ट करके देगा। तो दोस्तों ऐसे ही आपको लियोनार्डो एआई का यूज करके इमेज और वीडियो को क्रिएट करना है। फिर भी अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है तो आप इस वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना था। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और ऐसे ही वीडियो हर रोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। Thank you.